सो गाइस, ccnp का एक बहुत ही अच्छी वीडियो मैं यहाँ पे स्विच की टेक्नोलॉजी पर लेकर आया हूँ, जिसके अंदर आप कंप्लीट स्विच के बारे में समझ पाएंगे। मैं यहाँ पे बेसिक से लेकर डेप्थ में जाने की कोशिश करूँगा और मे बी मैं इस वीडियो में पूरा स्विच टेक्नोलॉजी कवर करूँ। अगर वीडियो ज़्यादा लंबी होती है, मुझे लगता है कि दो या तीन पार्ट तो बनाना ही पड़ेगा, बट देखते हैं क्या इस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें हम लोग कवर कर पाते हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों को टॉपिक क्लियर कर देता हूँ कि आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो स्विच की कंप्लीट टेक्नोलॉजी है और स्विच में काफ़ी चीज़ें होती हैं समझने के लिए, वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो हम लोग iOS डिटेल्स के बारे में और पासवर्ड सिक्योरिटी के बारे में, यूज़र authentication के बारे में और पासवर्ड इंक्रिप्शन के बारे में, लॉगिन सिक्योरिटी, रिमोट यूज़र के बारे में, ssh के बारे में, duplex technology, CAM table, VLAN, VLAN trunking, inter VLAN, static dynamic VLAN, STP, RSTP and इसके साथ साथ हम लोग डुप्लेक्सिंग टेक्नोलॉजी यहाँ पे समझेंगे, मतलब कि जो डुप्लेक्स मोड होता है ये सब कैसे होती हैं और यहाँ पे पिंग यानी कि आईसीएमपी पैकेट कैसे हम लोग मैनेज करते हैं। तो even then duration of session, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को इसके बीच में समझने को मिलेगा। ओके, तो इसके अलावा हमने राउटर के पोर्ट की सिक्योरिटी यानी कि सॉरी स्विच पोर्ट सिक्योरिटी, हाँ स्विच पोर्ट सिक्योरिटी भी यहाँ पे मैं कवर करूँगा और ये सारी चीज़ें। तो है ना मज़ेदार वीडियो, बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में आप लोगों को मिलेंगी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बस सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो ताकि सभी लोगों तक सेवर, शेयर करके इस वीडियो को पहुंचाओ, सभी लोगों को ये सारी चीज़ें मिल पाए। इससे पहले मैंने यहाँ पर देख सकते हो ccnp Introduction के बारे में और इंटरप्राइज नेटवर्क आर्किटेक्चर और स्विच की टेक्नोलॉजी, तीन वीडियोज़ डाला। ये फोर्थ नंबर की वीडियोज़ है, बहुत सारी चीज़ें आप हमारे चैनल पर ऐसे सीख पाओगे अगर आप ज्वाइन कर लेते हो तो। प्लेलिस्ट में जाकर आप अपना फेवरेट प्लेलिस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको CCNP, CCNA, one video series, networking, hardware, Facebook, digital marketing, MCSA, blogging, hardware, Red Hat, IIS, क्या चीज़ें सीखनी है एटलीस्ट आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। तो चलिए बिना लेट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप। बस आप लोग एक हेल्प करना, वीडियोस को शेयर जरूर करना, लाइक करना, कमेंट करना, इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है। सो गाइज, अब चलते हैं हम लोग स्विच की टेक्नोलॉजी पर। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं स्विच। स्विच क्या है एक्चुअली, मैं ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लेन क्या करूँ स्विच के बारे में, मैंने सीसीएनए में कंप्लीट बता रखा है। जो रेगुलर व्यू, व्यू करते हैं हमारी वीडियोस को, उनको सभी लोगों को सारी चीज़ें पता होंगी। तो हम लोग यहाँ पर इसको कवर करते हैं, स्विच की complete technology, switch IOS detail या स्विच की सिक्योरिटी के बारे में या वर्जन के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक स्विच ले लेते हैं।
मैं कैटलिस्ट स्विच twenty ninety two nine six zero series का ले लेता हूँ और इस पर क्लिक कर, मतलब थोड़ी देर माउस पॉइंटर आप रख दोगे तो ये बता देगा सिस्को का custom device model twenty ninety sorry twenty nine six zero and iOS twelve version पर है। होस्ट नेम इसका स्विच है, सबसे नीचे वीलैन का डिटेल है और इनके सारे पोर्ट पर एक डेडिकेटेड मैक एड्रेस की डिटेल ये दिखा रहा है। ओके, अब यहाँ पे बात होती है गाइस, ये हो गया और एक और स्विच हम यहाँ से ले लेते हैं, मे बी अगर ज़रूरत पड़ी तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे इसको। मैं यहाँ से एक server operating system sorry server ले लेता हूँ और यहाँ से कुछ क्लाइंट मशीनें ले लेता हूँ। ओके, तो ये मैंने कुछ डिवाइसेस सिंपल ले लिया। अभी मुझे इन डिवाइसेस की ज़रूरत नहीं है, बट आगे हमें ज़रूरत पड़ेगी। स्विच क्या है? स्विच लेयर टू और लेयर थ्री की डिवाइस बोली जा सकती है, यानी कि ये लेयर टू और लेयर थ्री पे वर्क करता है। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो जो पोस्ट किया था उसमें जो हमने इस स्विच को लिखा था कि जिस स्विच के अंदर राउटिंग कैपेबिलिटी नहीं होती है वो हम लोग एल थ्री में काउंट नहीं करते हैं। तो उस पर किसी बंदे का मैसेज आया था कि आ, उसको हम लोग एज अ राउटर यूज कर सकते हैं। तो आ, सही है सारी चीज़ें, आप लोगों को जो डाउट होता है वो कमेंट करो, पूछो वो सारी चीज़ें, लेकिन हाँ आप लोग पहले डेप्थ में उसको देख लें। हम भी उस पर ज़रूर रिसर्च करते हैं अगर आप लोगों का कोई ऐसा कमेंट आता है तो, लेकिन मेरे को सही लगा तो मैंने उनको कोई वो नहीं किया। एक बार अपने एंड से आप देख लेना, स्विच के बीच में कोई कंफ्यूजन मत रखना। तो हमारा twenty ninety six zero series का है, टू नाइन सिक्स जीरो सीरीज का। अब इस सीरीज के राउटर में हम लोगों को सबसे पहले इसके आईओएस, सबसे पहले हम लोगों को क्या करना होता है, आईओएस वर्जन को चेक करना होता है। सीएलआई मोड ओपन करो किसी भी स्विच पर क्लिक करके, और यहाँ से मैं थोड़ा सा एक्सपेंड कर लेता हूँ। ये बाय डिफॉल्ट एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिटेल आ जाएगा आपको कि इसके अंदर C two nine six zero boot loader ये हुआ है, वर्जन ट्वेल्व पॉइंट टू का है, और इसके अदर डिटेल्स के बारे में, साथ में इसके मैन्युफैक्चरर के बारे में जहाँ से भी इसको लाइसेंस दिया गया है। सिस्को आईओएस लिखा हुआ है। सिस्को के जो स्विचेज होते हैं उन पे आईओएस ही यूज किया जाता है। और इसके बाकी के हार्डवेयर डिटेल्स के बारे में यहाँ से आपको डिटेल मिल जाएगी। तो एटलीस्ट जब स्विच आपका टर्न ऑन होता है तो वो कंप्लीट अपनी मेमोरी, अपने हार्ड डिस्क, मतलब जो भी स्टोरेज या कंपोनेंट्स उसमें होते हैं वो सब कुछ ही आपको बता देता है। वर्जन यहाँ पे साफ साफ लिख कर आ रहा है, ये सारी चीज़ें। अब बात होती है कि अगर हमें इसको मैनुअली चेक करना हो तो हम लोग लिख सकते हैं सो स्पेस वर्जन और एंटर करेंगे तो एटलीस्ट डायरेक्टली वो वर्जन दिखा देगा। रोम में ये बूट लोडर पड़ा हुआ है, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम का ये है उसका कितना साइज़ है, मेमोरी डिटेल्स ये आ जाएगा। प्रोसेसर इसमें जो भी यूज़ करा गया है वो सबकी डिटेल आ जाएगी। Fast ethernet I triple E eight zero two point three पर इसके इंटरफेसेस हैं जो कि 24 पोर्ट पे है। इसके अंदर 2 गीगाबिट इंटरफेस आपको मिल जाता है। तो 100 वर्जन के अंदर आप देखो इसके कंप्लीट कॉन्फ़िगरेशन की डिटेल मिल जाती है। इसका मैक एड्रेस डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाता है। मैक एड्रेस वगैरह अगर कभी फाइंड करना हो तो ये बेस्ट वे है, यहाँ से आपको मिल जाता है। सिस्टम का सीरियल नंबर, ऐसे ही रियल इन्वायरमेंट में भी सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं। तो ये रहा स्विच के वर्जन के बारे में, स्विच का वर्जन कैसे आप पता करते हो और सारी चीज़ें। उसके अलावा हम लोग आगे चलते हैं और यहाँ पे देखें मैक एड्रेस और सारी डिटेल्स आपको मिल गई। अब यहाँ पे कुछ डेटा हम लोगों को देखेंगे। अच्छा, थियरी का पार्ट इसमें कहाँ पे है, देखो कहीं पे भी थियरी का पार्ट आ, मैंने ज़्यादा नहीं है, सारी चीज़ें विथ लैब मैं आपको डिमॉन्स्ट्रेट करूंगा और कोशिश करूंगा सारी चीज़ें एटलीस्ट आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाए। ओके, तो अब आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पर जो कि बेसिक स्विच का कॉन्फ़िगरेशन है। देखो इस कॉन्फ़िगरेशन को सभी लोग बहुत आसानी से समझते हो, जानते हो, तो फिर भी मैं यहाँ पे आप लोगों को बता देता हूँ। तो ये हमारा स्विच है, इसके साथ हम लोग जो केबल यूज करते हैं वो कोई भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि स्टार्ट सॉरी क्रॉस केबल या straight cable switch to switch connectivity के लिए ये डेटा सेंड कर देता है। तो हम लोग यहाँ से ले लेंगे एक स्ट्रेट केबल और इसके फर्स्ट पोर्ट से इसको कनेक्ट कर दिया और इसके सेकेंड पोर्ट से इस डिवाइस को कनेक्ट कर दिया, सिंपल। और अभी हम इधर थोड़ा सा फ्री रखते हैं इस स्विच को और ये कनेक्शन थोड़ी देर तक ऑरेंज रहेगा, रेड रहेगा, ऑरेंज रहेगा, फिर ग्रीन हो जाएगा। 50 सेकेंड का अप्रॉक्स टाइम लेता है ये पूरा का पूरा अपना कनेक्शन को एक्टिवेट करने में। तो यहाँ से आप फास्ट फॉरवर्ड मोड यूज कर सकते हो, तो ये फटाफट ग्रीन हो जाएगा। तो उसके बाद आपने क्या करना है, स्विच पर क्लिक करना है और यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ जाना है। अगर मान लिया आप अपने स्विच पर नॉर्मल राउटर की कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हो, जैसे कि बेसिक राउटर आई डी या पासवर्ड, तो एक normal password होता है enable space password one two three, enter कर देना है, ये आपका normal password अप्लाई हो जाता है। ओके, एक secret password भी मैं यहाँ पे दे देता हूँ, enable secret one two three four. Okay, तो आपने एक normal password दिया, एक secret password दिया। बहुत सारे लोगों को ये लग रहा होगा कि दोनों तो सिमिलर पासवर्ड है, तो इसमें नॉर्मल सीक्रेट का क्या मतलब, वो भी one two three one two three four है। तो देखो नॉर्मल और सीक्रेट का मतलब ये नहीं होता है कि आपने यहाँ पे पासवर्ड क्या दिया हुआ है। ये वैल्यू अगर कोई भी आ, इसके रिकॉर्ड में चेक करता है तो उसको क्या रीडेबल फॉर्म में मिलता है या नहीं मिलता। अगर सीक्रेट पासवर्ड आपने दिया हुआ है तो इसको कोई रीड नहीं कर सकता, सिर्फ आप जानते हो। और अगर आपने normal password दिया है तो कोई भी रनिंग मेमोरी की इंफॉर्मेशन को रीड करते समय इस पासवर्ड को पता कर सकता है। और अगर आप रिमोट एक्सेस करते हो किसी डिवाइस के साथ तो मॉनिटरिंग टूल के थ्रू इस यूजर नेम पासवर्ड को आसानी से डिटेक्ट किया जा सकता है। बट secret password का इंक्रिप्शन फॉर्मेट उनको दिखेगा, वो आसानी से इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते या रिसीव या देख नहीं सकते। अगर इसको हम एग्जिट कमांड से बाहर आ जाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं शो स्पेस, आप लोग वीडियो की क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ाकर देखना क्योंकि शो स्पेस रनिंग कॉन्फ़िगरेशन थोड़ा सा फॉन्ट छोटा है, बट अगर आप 720 पिक्सल पर देखते हो तो लाइव वीडियोस होती है तब वो ज़्यादा एमबी लेता है, बट आप इसको आसानी से देख सकते हो। समझना है तो बस आधे घंटे के लिए प्रॉपर इंटरनेट कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ, और मैं प्रॉमिस करता हूँ कि ccnp या सीसीएनए इन सब चीज़ों की प्रिपरेशन की 100% गारंटी हमारी है। वो सारी चीज़ें हम आप लोगों को प्रिपेयर करके वन मंथ या विद इन वन मंथ या वन एंड हाफ मंथ आप लोगों को कंप्लीट करा देंगे सिलेबस। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, show space running configuration click किया, एंटर किया। अब हमें यहाँ पे मिला कि एक secret password है जो कि 1234 था, लेकिन यहाँ पे वो रीड नहीं किया जा सकता। ओके, और एक normal password मैंने दिया था enable 123 जो कि आसानी से रीड किया जा सकता है। So this is the big difference between normal password and secret password. But कभी-कभी क्या होता है कि एज ए यूजर आप चाहते हो कि आपका normal password as a secret password भी ऐप करे, या normal password का भी आपने दिया हुआ है किसी लोकल यूजर authentication के लिए सारी चीज़ें, तो ये एज अ secret password काम करे। तो इसके लिए दोबारा से आपको कॉन्फ़िगरेशन मोड पर आना होता है और यहाँ पे आप लिखते हो सर्विस स्पेस, मैं टैब की यूज कर ले रहा हूँ, पी ए डबल एस लिख के डबल टैब यूज कर लिया तो ऑटोमेटिक ये आपका पासवर्ड या अगली कमांड्स आ जाता है। तो एंटर कर देना है। अब आपका जो normal password था 123 ये कन्वर्ट हो जाएगा, इनक्रिप्ट हो जाएगा secret password में। तो अगर मैं यहाँ से मैनेज करता हूँ लाइक एग्जिट कमांड से show space running configuration enter, तो हमें यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, ये भी normal password आपका secret password में कन्वर्ट हो गया। तो ये सिंपल वैल्यू हो जाती है हमारा normal to secret password conversion का और सारी चीज़ें। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे सारे पोर्ट की डिटेल आपको दिख रहा है कि स्पैनिंग ट्री मोड यहाँ पे PVST है, पर वीलैन स्पैनिंग ट्री प्रोटोकॉल है, आई ट्रिपल ई पे जो काम करता है। Spanning tree extended system ID कुछ नहीं है, कोई भी पोर्ट पे कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं दिख रही है यहाँ पे, जो कि 22 पोर्ट यहाँ पे आप देख सकते हो, 23 एंड 24 दो इंटरफेस आपको गीगाबिट के मिल जाते हैं। यहाँ पे वीलैन पर कोई आईपी एड्रेस नहीं है, पोर्ट अभी शटडाउन मोड में है। लाइन कंसोल यहाँ पे कुछ नहीं कॉन्फ़िगर किया गया है, telnet configuration नहीं किया गया है। telnet की प्रिविलेज मैक्सिमम 15 यूजर को दी जा सकती है, 0 टू 15 एंड ये यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन एंड हो जाती है। लॉगिन डिटेल भी अभी कॉन्फ़िगर नहीं करी गई है। तो सो स्पेस रनिंग कॉन्फ़िगरेशन से आप चेक कर लोगे कि आपके स्विच पर क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशन है या सिस्को की कोई भी डिवाइस पे क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशन है। ओके, इसके अलावा यहाँ पे एक और मेमोरी होती है, सो स्पेस क्वेश्चन मार्क लगा के आप देख सकते हो, बहुत सारी डिटेल्स आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। एआरपी डिटेल चेक कर सकते हो, जो कि मैं इस वीडियो के लास्ट तक कवर करूंगा ही करूंगा, और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को मैं दिखाऊंगा। अब सो गाइज आपने बेसिक यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन देखा और डिटेल्स कैसे फाइंड करते हैं ये देख लिया। अब यहाँ पर हम लोग और telnet एक्सेस कर लेते हैं। telnet में हम लोगों को क्या करना होता है कि एक कंप्यूटर से मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस से हम लोग इस स्विच को एक्सेस करेंगे रिमोटली। तो इसके लिए हमें एक आईपी एड्रेस प्लान करना पड़ेगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो स्विच के सारे कंप्यूटर कनेक्टेड है ना स्विच पर, वो VLAN 1 के अंदर कनेक्टेड है। तो VLAN 1 पर हम एक आईपी एड्रेस देते हैं जो कि 10.0.0.1 दे दिया। ओके, ऐसे ही हमारा इधर कंप्यूटर्स के लिए आईपी एड्रेस 10.0.0.2 कर दिया, 10.0.0.3 कर दिया। अब इन सभी कंप्यूटर्स पे आईपी एड्रेस को भी मैं असाइन कर देता हूँ। जैसे हमारा 10.001 हो गया, सॉरी 2 हो गया, और उसके बाद यहाँ से इस कंप्यूटर पर एक आईपी एड्रेस असाइन कर देते हैं, 3 हो गया, ओके 3। एंड अगर हमें बैकअप चाहिए, स्विच के कॉन्फ़िगरेशन का बैकअप भी आपको दिखाना हो, तो मैं यहाँ से इस सर्वर को कनेक्ट कर लेता हूँ, ten dot zero dot zero dot ten कर दिया इसको, और मैं इसको भी केबल से कनेक्ट कर देता हूँ फास्ट ईथरनेट से इसके 3 नंबर पोर्ट से। अब इतना हो जाने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, telnet configure करना है। तो telnet configure करने के लिए enable और इसका पासवर्ड हमने दे दिया, कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ गए और enable secret password, अगर normal password और secret password दोनों अप्लाई करते हो आप एक साथ, जैसे मैं यहाँ पे आप लोगों को समझा दूँ, enable password 123 एक normal password हो गया, enable password 1234 तो सेक्रेट हो गया। ओके, ऑलरेडी ये असाइन है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आपने normal password के बाद secret password या जो भी है secret password असाइन है तो यही काम करेगा, जब तक ये डिसेबल नहीं हो जाएगा तब तक normal password आपका काम नहीं करेगा। ओके, तो ये चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। तो मेरा पासवर्ड अभी काम करेगा 1234 और हम यहाँ पे इंटरफेस पर आईपी देंगे जो कि VLAN 1 है, जिस पे सारे कंप्यूटर हमारे एक्सेस हो रहे हैं। IP address ten dot zero dot zero dot one space two five five dot zero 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 enter कर दिया। नो शटडाउन करते हैं ताकि हमारा वो पर्टिकुलर पोर्ट जो भी है या इंटरफेस ऑन हो जाए। तो ये VLAN इंटरफेस यहाँ पे देखो स्टेट अप हो चुका है और यहाँ पे बस आपने लिखना है लाइन स्पेस VTY 0 और कितने यूजर को आप प्रिविलेज देना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ 4 यूजर को, तो 0 प्लस 3 ये 4 यूजर को परमिशन यहाँ पे हो जाएगी। एंटर कर दिया और उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ पासवर्ड, ये telnet के लिए पासवर्ड मैं दे रहा हूँ 12345, एंटर कर दिया। हमारा बस इतना ही करना होता है। उसके बाद आप किसी भी पीसी पर आ जाओ, इस पीसी पर मैं आ गया, कमांड प्रॉम्प्ट को एक्सेस किया और मैंने यहाँ पे लिखा telnet स्पेस और स्विच के VLAN का आईपी एड्रेस। ये वेरिफिकेशन मांगेगा 12345 मेरा VLAN का, सॉरी telnet का आईपी था, पासवर्ड था। और इनेबल करेंगे normal password और secret password में 1234 काम करेगा secret password, और यहाँ से कॉन्फ़िगरेशन आप कर सकते हैं। तो ये सिंपल आपका क्या हो जाएगा, आपके स्विच का बेसिक कॉन्फ़िगरेशन telnet का हो जाएगा।
अब इसके साथ आपने क्या करना है कि अगर मान लिया आप चाहते हो कि इसकी जो भी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है वो इस एफ टी पी सर्वर जिसका आईपी एड्रेस 10 है इसके F T P T F T P के अंदर आकर स्टोर हो जाए यहाँ पे, तो आप इसको भी कर सकते हो। चाहे राउटर से, सॉरी स्विच से आप भेज दो डिटेल्स कॉन्फ़िगरेशन की, चाहे यहाँ से। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कॉपी स्पेस रनिंग का डेटा मुझे भेजना है टी एफ टी पी पर, एंटर। टी एफ टी पी server का आईपी एड्रेस 10.0.0.10 है। उसके बाद किस नाम से फाइल मैं भेज देता हूँ, तो एस डब्ल्यू वन और कॉन्फ़िग करके एंटर कर दिया। तो ये राइट कर रहा है डेटा और थोड़ा सा समय लेगा। ये 1201 बाइट की इंफॉर्मेशन कॉपी कर दिया। आप इसको देख सकते हो, एस डब्ल्यू वन कॉन्फ़िगरेशन का डेटा इसके अंदर आपको मिल जाएगा, यहाँ टॉप पे ही है। तो हमारा बेसिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। इसके बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, ये तो normal password और ये सारी चीज़ें रहा। अब अगर इसके बीच में कोई इंट्रूडर आकर मॉनिटरिंग टूल के थ्रू मॉनिटर करता है, कैप्चर करता है, तो डेफिनेटली आपने रिमोटली क्या यूजर आईडी पासवर्ड लॉगिन किया है वो सारी चीज़ें telnet के प्रोटोकॉल में उसको मिल जाएगा। ओके, लेकिन आप चाहते हो ये सिक्योर रहे तो इसके लिए आप ssh प्रोटोकॉल enable कर सकते हो। ssh प्रोटोकॉल की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो भी काफ़ी ईजी है और बहुत आसानी से आप कर सकते हो। जैसे अगर मान लिया कि आप ssh यहीं पे इनेबल करना चाहते हो तो ssh के लिए मैं अब राउटर या स्विच नहीं बदलूंगा। तो सिंपल मैं यहाँ पे एक होस्ट नेम प्लान करूँगा, होस्ट नेम एस डब्ल्यू वन। आप लोग ध्यान से देखो क्या क्या चीज़ें हैं। पहला हमने क्या किया, एस डब्ल्यू वन कर दिया, और दूसरा एक पासवर्ड नॉर्मल secret password हमारा है ही, वो भी अप्लाई कर दिया। और उसके बाद हम यहाँ पे वीलैन पर आईपी एड्रेस दे देंगे, जो कि वीलैन का आईपी एड्रेस मैंने अभी दिया था, इंटरफेस वीलैन 1, और जो आईपी एड्रेस था इसको दे दिया। और उसके बाद नो शटडाउन से इस पोर्ट को क्या कर लेंगे, ऑन कर लेंगे। ये नो शटडाउन पोर्ट एक्टिवेट हो जाएगा। और उसके बाद मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक डोमेन प्लान करना पड़ेगा, आईपी डोमेन और स्पेस नेम, और कोई भी एक नेम हम यहाँ पे डोमेन का दे देंगे, लाइक जो भी आपके नेटवर्क में चल रहा है। और उसके बाद यहाँ पे एक क्रिप्टो की जनरेट करना पड़ेगा। So crypto key generate R S A and enter कर देंगे। और यहाँ पे 1024 बाइट का या 512 बाइट का आप इंक्रिप्शन की ऐड कर देंगे, जो कि आपके रिमोट एक्सेस पासवर्ड या डिटेल्स को इनक्रिप्ट करेगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है line space V T Y space zero space three, और यहाँ पे देखो S S H has been enabled. And अब आपको यहाँ पे ट्रांसपोर्ट इनपुट कर लेना है कि आप ट्रांसपोर्ट इनपुट एक क्रिएट कर रहे हो, जो उसके किसके लिए, ssh के लिए। और यहाँ पे फिर आपको लॉगिन लॉगिन लोकल एंटर कर देना है, ये हमारा हो जाएगा। तो इसके बाद अगर हम ssh प्रोटोकॉल के थ्रू इसको एक्सेस करना चाहते हैं तो दूसरे वाले पीसी से हम telnet ओपन करते हैं, SSH space hyphen L space और एस डब्ल्यू वन स्विच का नेम एंड इसका आईपी एड्रेस एंटर कर देना है। तो ये पासवर्ड मांग रहा है, पासवर्ड मैंने क्या दिया हुआ है, one two three four, no S S H का पासवर्ड मैंने यहाँ पे कुछ दिया वन टू थ्री फोर, अभी नहीं कुछ अप्लाई किया है। तो मुझे एक बार स्विच पर आना पड़ेगा और यहाँ पे यूज़र नेम एस डब्ल्यू वन और पासवर्ड यहाँ पे one two three four five apply कर देना है। और अब आप यहाँ पे अगर एक्सेस करते हैं one two three four five enter तो एक्सेस हो जाएगा। एंटर करो, secret password one two three four है, एंटर कर दो, एक्सेस हो जाएगा। अब यहाँ पे काम आप कर सकते हो। लेकिन गाइज यहाँ पे ये इंक्रिप्शन तो प्रोवाइड कर देगा। अब अगर कोई रिमोट मॉनिटरिंग टूल यूज करता है, रिमोटली हमारे एक्टिविटी को मॉनिटर करता है, तो ssh के थ्रू जो भी कम्युनिकेशन इसके साथ हो रहा है काफ़ी सिक्योर होगा, और telnet के साथ जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो उतना सिक्योर नहीं होगा। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हम एक अलग तरीके का और authentication यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं जो कि लॉगिन authentication होता है। और लॉगिन authentication में हम लोगों को कुछ ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन का वो नहीं है, सिंपल हम लोग यहाँ पे एक यूज़र नेम एक्सेस करा लेते हैं या यूज़र नेम वेरिफिकेशन करा लेते हैं। जैसे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसको दिखा दे रहा हूँ। मैं यहाँ पे यूज़र नेम ले लिया और यूज़र नेम मैंने ले लिया एस डब्ल्यू वन और पासवर्ड मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ one two three four five six, right, enter कर दिया। उसके बाद लॉगिन यहाँ पे अप्लाई करते हैं, लॉगिन लोकल एंटर कर दिया। Wait, login sorry interface space VLAN one और आपने यहाँ पे यूज़र नेम एस डब्ल्यू वन और पासवर्ड one two three four five six दिया। उसके बाद लॉगिन लोकल इंटरफेस VLAN one, अच्छा लॉगिन लोकल हमारे इंटरफेस पर इस पे नहीं होगा, तो इंटरफेस एफ जीरो स्लैश मान लिया कि मैं एफ जीरो स्लैश और टू नंबर पोर्ट पे जो डिवाइस है उसके लिए यूज़र नेम एस डब्ल्यू वन और password one two three four five six कर दिया। और उसके बाद लॉगिन करते हैं, या जो हमारा इंटरफेस था interface F zero slash one local login क्या है ये? सो गाइज एक मतलब जैसे telnet का यहाँ पे हमने वो किया था, सॉरी थोड़ा सा बाय मिस्टेक कंफ्यूजन हो गया। एस डब्ल्यू वन आपने मान लिया दिया यहाँ पे, एक बार इसको थोड़ा सा हम इधर कर लेते हैं। आपने सिंपल लॉगिन authentication enable करने के लिए यूज़र नेम आपने दिया एस डब्ल्यू वन और इसका पासवर्ड आपने दे दिया one two three four five six, right. एक चीज़ आपने कर लिया। उसके बाद line space V T Y और आपने जीरो और थ्री कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे अगर अब आप यहाँ पे लॉगिन लिखते हो L O G I N login space local, तो अब ये अप्लाई हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप किसी भी पीसी पर आ जाते हो और यहाँ से मैं एग्जिट कर लेता हूँ इसको, अभी देखिएगा अभी यूज़र नेम भी ये वेरीफाई करेगा। अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया telnet space ten dot ten dot zero dot zero dot one और एंटर करा, तो ये क्या कह रहा है, connection closed by foreign host. Okay, तो telnet इसके बाद ये क्यों connection closed by foreign host बता रहा है, क्योंकि मे बी यहाँ पे telnet के लिए जीरो थ्री ये चीज़ मैं एक्सेस अभी डिनाई कर देता हूँ ये। ओके, अगेन मैं telnet वन जीरो ये लिखता हूँ, अगेन ये चीज़ दिखा रहा है। तो चलिए कोई बात नहीं, आ, हम यहाँ पे लिख देते हैं S S H space hyphen L. S S H के थ्रू क्योंकि हमारी लोअर पे हायर प्रोटोकॉल अप्लाई हो जाती है, तो S S H space hyphen L space S W one space इसका I P address ten dot zero dot zero dot one enter. अब यहाँ पे पासवर्ड ये मांग रहा है, तो इसका जो भी पासवर्ड है आप यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, वो वर्क करेगा, क्योंकि यहाँ पे एस डब्ल्यू वन आपने पहले से ही अप्लाई कर दिया। ओके, अगर मान लिया कि ये सिंपल, अगर यहाँ पे एक ssh के लिए, सॉरी एक telnet के लिए लॉगिन authentication रिमोटली enable करना है, जैसे मैंने ये ले लिया एक स्विच और एक ये, और इनको आपस में कनेक्ट कर दिया और इस पर एक पर्टिकुलर आईपी एड्रेस मैंने असाइन कर दिया, अगर जैसे ten dot zero dot zero dot twelve कर दिया और इस इस पर मैं प्रॉपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करता हूँ, ध्यान से देखिएगा, ये प्रॉपर आपको समझ में आ जाएगा। कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ गए और मैंने यहाँ पे लिख दिया सिंपल Enable password, एक normal password दिया, Enable password one two three, और या तो यूज़र नेम एडमिन मैंने दे दिया एंड पासवर्ड वन टू थ्री फोर दे दिया, और उसके बाद line space V T Y space zero space three कर दिया और लॉगिन लोकल मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, interface space V LAN one apply किया और इस पर एक आईपी एड्रेस दे दिया ten dot zero dot zero dot one space इसका सबनेट मास्क और इतना कर, सॉरी सबनेट मास्क, और उसके बाद नो शटडाउन करके इस पोर्ट को एक्टिवेट कर दिया। अब क्या होगा कि अगर यहाँ से कोई भी बंदा आकर इसको एक्सेस करता है telnet, T E L telnet space ten dot zero dot zero dot one. अब ये एक्सेस वेरिफिकेशन में यूज़र नेम पूछ रहा है, तो यूज़र नेम में आपने एडमिन दिया था और पासवर्ड में आपने वन टू थ्री फोर क्या दिया था, फाइव नहीं, पासवर्ड में आपने दिया था वन टू थ्री फोर। ओके, तो अभी यहाँ पे वन टू थ्री फोर एंटर। अभी देखो, wait wait wait, user name admin, password one two three four enter, ये लॉगिन हो जाएगा, इनेबल कर सकते हैं। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाती है। अगर यहाँ पे एक सेशन हमारा इधर लेकर एक्सेस हो रहा है तो आप इसकी डिटेल्स भी चेक चेक कर सकते हो, सारी चीज़ें लाइक ऐसे कुछ W H O and wait, यहाँ पे आपको शो स्पेस और आपको यहाँ पे लॉगिंग अगर चेक करना है या और भी चीज़ें यहाँ पे दिखा हुआ है, S N M P, S S H, terminals, versions. Okay, तो शो स्पेस अगर मैं टर्मिनल्स यहाँ पे लिखता हूँ तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा एनेबल्ड और हिस्ट्री साइज टेन यहाँ पे दिखा रहा है and show space logging enter कर दिया तो ये लॉगिंग डिटेल्स आपको दिखा रहा है and show space running space hyphen. अब यहाँ पे यूज़र नेम प्रिविलेज और ये सारी चीज़ें आपको दिखानी चाहिए, बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। तो हम लोग यहाँ पे show space running data check कर सकते हैं। यूज़र नेम हमारा दिखा रहा है एडमिन है, प्रिविलेज लेवल वन है, प्रायोरिटी एंड पासवर्ड हमारा वन टू थ्री फोर है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके कंसोल पर भी अगर पासवर्ड आप अप्लाई करना चाहते हो तो एक authentication यहाँ पर भी अप्लाई हो जाएगा, जैसे line space V T Y space zero enter, sorry configuration mode पर line space console space console port का नेम नंबर एंड इस पे एक पासवर्ड, तो ये कंसोल पोर्ट को भी सिक्योर कर देगा। अब अगर आप हिस्ट्री में चेक करेंगे show space and history detail like running configuration, तो आपको यहाँ पे लॉगिन डेटा डेटा भी मिल जाएगा, जैसे लाइन वी टी वाई का, और यहाँ पे देखो लॉग लाइन कंसोल और इसका password one two three zero port enable है, इस पे पासवर्ड भी इनेबल है और वी टी वाई भी यहाँ पे इनेबल है। तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। तो ये बेसिक हमारा स्विच का कुछ डेटा रहा। बाकी सिक्योरिटी अभी इसके अंदर पोर्ट सिक्योरिटी और सारी चीज़ें आप इनेबल कर सकते हो। तो telnet और ssh के साथ आपने स्विच का लॉगिन authentication डेटा देख लिया, ssh की कॉन्फ़िगरेशन देख लिया। अब डुप्लेक्स मोड वगैरह अगर आपको चेक करना है तो वो कैसे करेंगे। डुप्लेक्स मोड में होता क्या है कि अगर मान लिया दो स्विच को आपने आपस में कनेक्ट कर रखा है, ये दो स्विचेज मैंने ले लिया और इनको आपस में कनेक्ट कर रखा, ओके। अभी तो इसकी ज़रूरत नहीं है बट इसको ऐसे ही रहने देते हैं। तो इन दोनों स्विचेज के बीच में डेटा क्या हो सकता है, एक समय पे या तो सॉरी डेटा का एक समय पे लेन देन दोनों हो सकता है। लेकिन आप चाहते हो कि ये हाफ डुप्लेक्स मोड पे काम करे या फुल डुप्लेक्स मोड पे काम करे तो उसको भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। जैसे अब ये कनेक्ट है एफ जीरो स्लैश वन से, मैं इस पोर्ट को चाहता हूँ कि पर्टिकुलर ये हाफ डुप्लेक्स मोड पे काम करे, क्योंकि हाफ डुप्लेक्स मोड क्या करता है, डेटा सेंड हो रहा है तो सेंड हो रहा है, रिसीव नहीं होगा उस समय, मतलब एक साथ सेंड रिसीव नहीं होगा। तो इसके लिए कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आ जाना है, interface space F zero slash one, जिस पोर्ट पे आप चाहते हो ऐसा काम करे तो उस पर आपको ये इनेबल कर लेना और यहाँ पे लिख देना है आपको सिंपल डुप्लेक्स और क्वेश्चन मार्क। अब यहाँ पे ऑटो है, बाय डिफॉल्ट ऑटो पर होता है, फुल लगा देंगे तो डेटा सेंड रिसीव दोनों होगा, और हाफ डुप्लेक्स पे अगर कर देंगे तो आपका सिर्फ और सिर्फ सेंड होगा और उस समय रिसीव नहीं होगा, और रिसीव होगा तो सेंड नहीं होगा। लेकिन ऑटो पे कर देते हैं तो वो सामने वाले के साथ नेगोशिएट करता है, अगर उसको फुल डुप्लेक्स पे काम आ रहा है तो फुल डुप्लेक्स पे करेगा, और अगर हाफ डुप्लेक्स पे है तो हाफ डुप्लेक्स पे वो काम करेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हाफ डुप्लेक्स और एंटर कर देता हूँ। तो ये देखो हाफ डुप्लेक्स टेक्नोलॉजी पर हो गया और डिवाइस यहाँ पे थोड़ी देर के लिए शट डाउन होगी, फिर ये काम करना स्टार्ट कर लेगा। तो डेटा अगर आप सेंड कर रहे हो ना तो उस समय अगर आप रिसीव करोगे तो वो नहीं होगा यहाँ पे, ओके, नहीं होगा। और ऐसी कंडीशन में हम लोग देखो यहाँ पे तो पहले स्विच टू स्विच कॉन्फ़िगरेशन या डेटा जाएगा नहीं, है ना, स्विच टू स्विच नहीं जाता, एक पीसी से दूसरे पीसी पर होगा। और यहाँ से किसी इधर के पीसी पे मैं कोई डेटा अपलोड कर रहा हूँ या कोई चीज़ एक्सेस कर रहा हूँ तो यहाँ से दोबारा इधर को डेटा नहीं जाएगा जब तक कि एक प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाएगा। तो इस चीज़ के लिए हम लोग ये half duplex technology and full duplex technology allow करते हैं और आसानी से इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। अब बात आती है कैम टेबल के बारे में। कैम टेबल क्या होता है गाइस कि मान लिया अब ये जो स्विच है ये तीन चार पीसी को आपस में कनेक्ट कर रखा है, सभी पीसी का एक दूसरे के साथ पैकेट में सेंड कर देता हूँ, सक्सेसफुल हो गया, और इसका इसके साथ, ताकि स्विच पर जो डेटा है ना वो रिसीव हो पाए, स्विच पर एक टेबल जनरेट कर पाए। कैम टेबल जो होता है गाइज वो यही होता है कि जो भी आपका स्विच है वो आईपी एड्रेस और मैक एड्रेस की डिटेल को रखता है, यानी कि जो भी आपके क्लाइंट्स हैं पीसी यहाँ पे कनेक्टेड हैं, इन सब का आईपी मैक डिटेल ये अपने पास स्टोर कर लेगा। किसी भी पीसी पर आप क्लिक करके अगर कमांड प्रॉम्प्ट में ओके करो और अपने रियल इन्वायरमेंट में भी यहाँ पे लिखते हो अगर A R P space hyphen A, तो ये बता देगा कि इसकी टेबल में क्या क्या है। तो ये जो आईपी एड्रेस और मैक एड्रेस की टेबल है ये स्विच के पास स्टोर हो जाता है और जिस मेमोरी में स्टोर होता है उसको बोलते हैं कैम मेमोरी, यानी कंटेंट एड्रेस मेमोरी, और उसके अंदर पूरा ये डेटा स्टोर होता है। अगर आप वी लैन इस पे कनेक्टेड है, जैसे मैं यहाँ पे आ जाऊँ और यहाँ पे लिखूँ इनेबल वन टू थ्री फोर, मैंने इनेबल कर दिया, सो स्पेस, और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ए आर पी एंटर, तो देखो ए आर पी में वी लैन वन पर यहाँ पे I P address दिखा रहा है और अरपा के थ्रू यहाँ पे पूरा का पूरा इनका मैक एड्रेस दिखा रहा है, ये सारी चीजें हैं। ओके, तो यहाँ पे वन टू थ्री और टेन, यानी कि टू थ्री टेन और वन, ये सारी आईपी का मैक एड्रेस यहाँ पे आपको मिल जाएगा। वन में अपना ही मैक एड्रेस का डिटेल दिखा रहा है ये, तो इस वजह से यहाँ पे ज़्यादा आपको ये नहीं मिलता है। तो आपको दोनों तरीका, आप स्विच के थ्रू ये टेबल बना सकते हैं, निकाल सकते हैं और ये सारी चीज़ें। यानी कि अगर कोई पैकेट आप सेंड करते हो यहाँ से यहाँ और इसका सिमुलेशन चेक करो लाइक लाइक यहाँ पे, तो ये देखो पैकेट यहाँ से क्या हो रहा है, सेंड हो रहा है। इसको फॉरवर्ड करके देख सकते हो, पहली बार ब्रॉडकास्ट होता है एंड उसके बाद क्या होता है, आपका वन टू वन मल्टीकास्ट होना स्टार्ट, सॉरी यूनिकास्ट होना स्टार्ट हो जाता है। जिस पोर्ट के लिए डेटा उसी को जाएगा। तो किसी भी पैकेट पे अगर आप क्लिक करते हो ना तो उसको देख सकते हो कि OSI मॉडल के अकॉर्डिंग ये पूरा का पूरा मॉनिटरिंग कर रहा है। ओके, यहाँ पे OSI मॉडल के अकॉर्डिंग ये डेटा सेंड कर रहा है और इसमें ये लेयर थ्री तक जा रहा है, यानी कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड लेयर तक ये काम कर रहा है। और जब OSI मॉडल में डेटा जाता है तो देखो आ, कोई भी पैकेट है तो ये किस पैकेट के लिए, यानी टेन जीरो जीरो टेन के पैकेट का है जिसका IP address ten zero zero three ICMP message type है और यहाँ से लेयर टू का हेडर यूज कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हो आईपी एड्रेस, और ये टेन जीरो जीरो थ्री से टेन जीरो जीरो टेन के लिए, मतलब यहाँ से यहाँ के लिए ये पैकेट रिसीव होने वाला है, यहाँ पे साफ साफ लिख कर आ रहा है। ओके, ऐसे ही किसी भी पैकेट पोर्ट को डिटेल चेक कर सकते हो, इस वाले पैकेट के बारे में ये क्या क्या कैरी कर रहा है, इसका सोर्स क्या है और इसका डेस्टिनेशन क्या है। तो मैंने यहाँ से लिख दिया, सॉरी लिखा यहाँ पे देखो सोर्स आईपी एड्रेस टेन जीरो जीरो थ्री है, यानी थ्री है, और इसका डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस टू है, यानी इस पैक इसको पैकेट ये देने जा रहा है। ओके, तो सोर्स हमारा क्या हो गया, ये हो गया, और डेस्टिनेशन हमारा ये हो गया। तो इनका मैक एड्रेस, आईपी एड्रेस सारी चीजें यहाँ पे देख सकते हो, source IP address, destination IP address, ethernet header यहाँ पे दिखा रहा है, पहले सोर्स के बारे में है एंड then फिर डेस्टिनेशन के बारे में है, ये चीज आपको यहाँ पे मिल जाएगा। पैकेट ईथरनेट के बारे में यहाँ पे मिल जाएगा, सोर्स आईपी एड्रेस के बारे में यहाँ पे मिल जाएगा, सोर्स आईपी एड्रेस का यहाँ पे डेडिकेटेड और ये और इसका डेडिकेटेड डेस्टिनेशन मैक एड्रेस के बारे में बना बना देगा। एसएफडी की डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाती है। तो ये काफ़ी टेबल आपको पूरा का पूरा जो स्विच होता है ना अपने कंटेंट एड्रेस मेमोरी, यानी कि एक इंटेलिजेंस डिवाइस बोल सकता है, जो कि हब के अंदर ये सारे फीचर नहीं थे, इस वजह से आ, स्विच की टेक्नोलॉजी क्या होती है, हब के अंदर आपका आ, उतना बढ़िया से कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है। आप यहाँ पे देख सकते हो सेम चीज़ मैंने डायग्राम के थ्रू <clears throat> एक्सप्लेन किया हुआ है कि यहाँ पे क्या हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक टेबल है और यहाँ से सोर्स आईपी मैक एड्रेस और ये यहाँ पे पैकेट का भी डिटेल मैंने वही दिखाया। और स्विच जो होता है वो OSI मॉडल को अडॉप्ट करता है। OSI मॉडल में क्या होता है कि ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल है, 1984 में ISO द्वारा ये डेवलप किया गया था और इसमें दो लेयर के फॉर्म में होता है, upper layer lower layer. Upper layer में तीन लेयर आती है, एप्लीकेशन प्रेजेंटेशन सेशन सो सेवन सिक्स फाइव पे आ जाता है, एंड लोअर लेयर में transport network data link physical layer आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे कि दीज आर द लेयर्स और इनका आप यूज कर सकते हो OSI मॉडल में एक स्विच पर पैकेट को चेक करने के लिए, सेंड रिसीव प्रोसेस को चेक करने के लिए, जो कि यहाँ पे बहुत आसानी से किसी भी पैकेट पे क्लिक करके सारी लेयर को मॉनिटर कर सकते हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी यहाँ पे हमारा डिस्ट्रीब्यूशन या कोर तक का कम्युनिकेशन नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे बिलो थ्री लेयर्स एक्टिवेट हैं। अगर हमारा पूरा वैन लेवल पे कम्युनिकेशन होता तो ये सारी लेयर वर्क करती हैं और सारी लेयर काम करती हैं। ओके, बाकी OSI मॉडल आपको यहाँ पे मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा क्योंकि ऑलरेडी आप लोग जानते हैं और ccnp पढ़ रहे हैं। उसके अलावा जब हम लोग एक पैकेट को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर पे पिंग मैसेज सेंड करते हैं तो पिंग मैसेज में दो तरीके का पैकेट होता है, एक आईसीएमपी होता है एंड उसके साथ एआरपी पैकेट होता है। तो सबसे पहले एआरपी पैकेट जाता है, क्योंकि एआरपी पैकेट में अभी आपने देखा जब मैंने चेक किया एआरपी पैकेट को यहाँ पर, तो एआरपी पैकेट में इसको सोर्स और डेस्टिनेशन का आईपी एड्रेस, मैक एड्रेस सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाती है। तो जिसके बिहाफ पे ये पता करता है कि हाँ अगर हमारे नेटवर्क में एक से ज़्यादा कंप्यूटर्स हैं, है ना, तो किस कंप्यूटर्स के लिए या एक स्विच पे दस कंप्यूटर कनेक्टेड है तो दस कंप्यूटर में से किस स्विच के लिए, सॉरी किस पोर्ट के लिए डेटा है, किस कंप्यूटर के लिए डेटा है, तो एआरपी से पता चल जाता है। क्योंकि एआरपी जो होता है ना वो आपके पैकेट्स को रखता है, जैसे कि आईपी एड्रेस क्या है, मैक एड्रेस क्या है, यानी कि पूरा का पूरा जो फिजिकल एड्रेस होता है और लॉजिकल एड्रेस होता है उसकी डिटेल ये रखता है, जिससे पता चलता है हमारे नेटवर्क में कि हाँ स्विच पर ये चीज़ अप्लाई करनी है और इस स्विच से इस पोर्ट के लिए डेटा देना है और ये उसका होस्ट एड्रेस है। ओके, और होस्ट पे फिर प्रॉपर डेटा डिलीवर होता है। तो सिंपल ये आपको बेसिक स्विच की कॉन्फ़िगरेशन बताया। उसके बाद हमारा यहाँ पे आ जाता है जैसे कि आपने telnet ssh वगैरह कर ही लिया, वीलैन की टेक्नोलॉजी, पोर्ट के बारे में और ये सारी चीज़ें। तो ये मैं नेक्स्ट वीडियो कवर करूंगा क्योंकि वीडियोस लंबी हो जाएगी काफ़ी, ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इन सभी चीज़ों को कवर करते हैं। कितने लोग रेडी हो नेक्स्ट वीडियो को जल्दी से देखने के लिए, कमेंट करके बता देना। एंड अगर वीडियोस ट्रेनिंग अच्छी लग रही हो तो यार शेयर करो, थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.